दिल ना उम्मीद नहीं, नाकाम ही तो है। लंबी है गम की शाम, मगर शाम ही तो है। Hello friends, welcome to the channel Excel camp. दोस्तों 1950 में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में डॉक्टर कर्ट रिक्टर ने एक एक्सपेरिमेंट किया था चूहों पर। वो एक्सपेरिमेंट हम लोगों को भी बहुत कुछ सिखा सकता है। चूहों को पानी में डूबने के लिए छोड़ दिया और देखा कि वो कब तक सर्वाइव करेंगे। पहले राउंड में चूहे नॉर्मली पंद्रह मिनट तक सर्वाइव कर पाए, फिर वो डूब गए। अब दूसरा जो लॉट था चूहों का, दोबारा पानी में छोड़ा, उन्हीं सिचुएशंस में छोड़ा और पंद्रह मिनट से पहले जब वो डूबने वाले थे तब उन्हें बाहर निकाल लिया, ड्राई किया, उन्हें थोड़ा रेस्ट करवाया और सेकेंड राउंड के लिए फिर छोड़ा गया, ये देखने के लिए कि अब इनके अंदर क्या चेंज आता है। अनबिलीवेबली हम यकीन नहीं कर पाएंगे कि सेकेंड राउंड में वो चूहे जो फर्स्ट राउंड में जो पंद्रह मिनट तक तैर पाए थे, सेकेंड राउंड में वो साठ घंटे तक तैरते रहे। ऐसा क्या हो गया? ये कोई एरर नहीं था, ये एक होप थी, एक होप थी जिससे उनके अंदर रेजिलियंस आ गई। रेजिलियंस में वो फाइट कर गए। वो उन्हें ये लग गया चूहों को कि हमें कोई बचा लेगा, we are likely to be rescued. और इतनी उम्मीद से उनकी क्षमता, उनकी तैरने की, फाइट करने की क्षमता जो पंद्रह मिनट थी वो साठ घंटे तक बढ़ गई। आज इस होप एंड रेजिलियंस की ज़रूरत सबसे ज़्यादा हमारी पूरी सोसाइटी को है। देखिए, प्रेजेंट सिनेरियो वर्स्ट सिनेरियो है जो हमने अपने लाइफ में देखा है। जो सेकेंड वेव आई है कोरोना पेंडेमिक की, ऑक्सीजन नहीं है, बेड्स नहीं है, हर रोज़ डेथ की न्यूज़ आ रही है, लोग बुरी तरह से सफ़र कर रहे हैं, मेडिसिन्स नहीं है, ब्लैक मार्केटिंग हो रही है, लोग अपनों को खो रहे हैं, चारों तरफ से निराशा ही निराशा, निराशा ही निराशा, चारों तरफ से। ऐसे सिचुएशन में हमें होप एंड रेजिलियंस चाहिए। होप एंड रेजिलियंस हमारी फाइटिंग कैपेसिटी को बहुत बढ़ा देगी। अब ये होप आएगी कहाँ से? देखो, कुछ एग्जाम्पल्स हैं, आप हम अपने हिस्ट्री से भी सीख सकते हैं, स्पोर्ट्स से भी सीख सकते हैं, साइंस से भी सीख सकते हैं। 1983 में प्रूडेंशियल वर्ल्ड कप, क्रिकेट का वर्ल्ड कप हो रहा था। जिम्बाब्वे के अगेंस्ट इंडिया क्वार्टर फाइनल में खेल रहा था। इंडिया ने टॉस जीता, बैटिंग करने का चूज़ किया। इंडिया के पांच टॉप के बैट्समैन सत्रह रन पर, सत्रह रन पे पांच बैट्समैन आउट थे। सुनील गावस्कर, श्रीकांत, संदीप पाटिल, योगेंद्र शर्मा, मोहिंदर अमरनाथ, कपिल देव उस टाइम बैटिंग कर रहे थे। उस इंसान के दिमाग में उस टाइम होप थी कि अपनी कंट्री को जिताना है, रेजिलियंस थी, लचीलापन, फ्लेक्सिबल, प्रतिरोध करना, फाइट करना। और उसमें कपिल देव ने 175 नॉट आउट, 175 स्कोर किया not out, जिसमें कि 64 फोर्स, 6 सिक्सेस। ये hope and resilience ये चेंज लाती है हमारे अंदर, हमारी फाइटिंग इतनी बढ़ जाती है। हमने वो क्वार्टर फाइनल जीता, सेमीफाइनल जीता और फिर हम फाइनल भी जीत गए। 1983 का वर्ल्ड कप हमें ये बात सिखा सकता है। एक दूसरा एग्जाम्पल पॉलिटिकल पार्टी से भी सीख सकते हो। 1984 में बीजेपी की लोकसभा में दो सीटें थी, वहाँ से इस पार्टी ने होप दिखाई, RESILIENCE दिखाया, फाइट किया, अपने प्रिंसिपल्स पर रही और इस टाइम 303 सीटें हैं प्रेजेंट में। आज की लोकसभा में 303 सीटें हैं। दो से 303 तक की जर्नी केवल होप से और RESILIENCE से ही आ सकती है। थॉमस एडिसन साइंस में जब वो इलेक्ट्रिक बल्ब बना रहे थे तो बहुत बार असफल हुए। उन्होंने, उनकी एक कोट है, I have not failed ten thousand times, I have not failed at all, ten thousand times I have learned कि these things will not work. मैं फेल नहीं हुआ, मैंने दस हज़ार बार ये देखा है कि इस तरीके से ये काम नहीं होगा, तो दूसरे तरीके से उन्होंने इलेक्ट्रिक बल्ब बना ही दिया। अब देखिए इस टाइम हमें होप की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और मीडिया ने थोड़ा सा नेगेटिव रोल प्ले किया है, जिम्मेदारी से रोल प्ले नहीं किया। खासकर सेकंड जो वेव आई थी, मीडिया ने वो सब दिखाया जो नेगेटिव था, मीडिया ने वो सब नहीं दिखाया जो पॉजिटिव था। बहुत सारे लोग रिकवर कर गए थे, उनके इंटरव्यूज़ दिखाते, उनके एक्सपीरियंसेस दिखाते, तो जो दूसरे बीमार लोग थे उनको सपोर्ट मिलता। यहाँ गलती हो गई। अब आप ये देखिए कि हमें होप मिलेगी कहाँ से, हम होप कहाँ से लाएंगे। तो देखिए कोई एक कोटेशन है, तुलसीदास जी ने लिखा है, एक दोहा है, ईश्वर यत करोति शोभनम करोति। तो ईश्वर जो करता है वो अच्छा ही करता है। अब हमारा फेथ सिस्टम, सभी का कोई ना कोई फेथ सिस्टम होता है। अगर हमारा फेथ सिस्टम ये कहता है कि ईश्वर जो करेगा अच्छा ही करेगा, तो हमारी बहुत सारी चिंता ख़त्म हो जाती है। इसके अलावा हमारी फैमिली, हमारे फ्रेंड्स, ये हमारा सपोर्ट सिस्टम है। देखिए अगर ऐसी सिचुएशन में आपने इस टाइम सर्वाइव करना है तो आपकी हेल्थ अच्छी होनी चाहिए। फोरमोस्ट कंडीशन, आप हेल्दी होंगे तो आप खुश रह पाएंगे। आपका फैमिली, फ्रेंड सर्कल और आपका जो फेथ सिस्टम है, इनको अगर आप ठीक से मैनेज कर लेंगे तो आपके अंदर होप रहेगी, RESILIENCE रहेगा। बहुत सफ़र किया है सोसाइटी ने, बहुत उम्मीद है, फिर से हम चाहते हैं कि वही दिन वापस आएँ, फिर स्कूल खुलें, बच्चे हमें दिखें स्कूल जाते हुए, कॉलेज खुलें, फिर से cinema hall, swimming pools, park, sports सब खुले। जिन चीज़ों को हम बहुत लाइटली ले लेते थे ना, वो अब बहुत बड़ी डेलिकेसीज हो गई हैं, मिल ही नहीं पा रही हैं। तो वो सिचुएशन आएगी, हमें पेशेंस रखनी होगी, वो सिचुएशन आएगी। बहुत लोगों के रोज़गार चले गए, जॉब चली गई, बिजनेस ठप हो गए। ऐसे में हमें होप ही तो है जो हमें आगे ला सकती है।
अगर हमारे अंदर होप रहेगी तो हम आगे बढ़ सकेंगे, हम इस पेंडेमिक से भी फाइट कर लेंगे और आगे भी। देखिए, ये अभी ख़त्म नहीं हुई है, चैलेंज ख़त्म नहीं हुआ है, अभी बोल रहे हैं कि थर्ड वेव आएगी। देखो, वायरस में म्यूटेशंस हो रहे हैं, alpha, beta, gamma, delta, delta plus, ये आता जा रहा है, वो भी चेंज कर रहा है। तो और ये फर्स्ट एंड लास्ट नहीं है। अब यूँ समझिए कि बायोलॉजिकल वारफेयर तो स्टार्ट हो चुका है, इसके बाद कुछ और दूसरी दिक्कत आएगी, कहीं पे वॉर्स होंगी, कहीं पे अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम, कहीं क्राइम। चैलेंजेस हमारी लाइफ में कभी ख़त्म नहीं होंगे। हाँ, अगर हम अपने अंदर की होप को नहीं मरने देंगे तो हम उन चैलेंजेस से फाइट बैक कर लेंगे। हारने के बाद भी, हार कर भी जीतने की जो आशा होती है, यही तो जीवन की परिभाषा है, हार कर भी जीतने की आशा। अब आप ये देखिए, हम चाहें तो अगर हम अपने आप को इस तरीके से मॉडिफाई कर लें, अपनी थिंकिंग सिस्टम को ऐसा कर दें कि हमें फाइट बैक करना है, हमें हर परिस्थिति में अपना काम अच्छे से करना है, बाकी भगवान पे छोड़ दीजिए। अपने सारे रिलेशंस को अच्छे से निभाइए, हेल्थ के लिए प्रॉपर डाइट, प्रॉपर एक्सरसाइज कीजिए, तो हम इन चुनौतियों का सामना कर लेंगे। दोस्तों, माना कि अंधेरा घना है, लेकिन दिया जलाना कहाँ मना है। तो आप सभी से ये रिक्वेस्ट है कि अपने अंदर होप का जो दिया है उसे जलाएं और हेल्दी रहें। Always be healthy and happy.